नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी की पढ़ाई और तैयारी दोनों अच्छे से चल रही होगी। प्रिय विद्यार्थियों, आप सभी की परीक्षाओं के दृष्टिकोण से, तैयारियों के दृष्टिकोण से हम लगातार प्रयोग करते रहे हैं और इस प्रयोग से हम यही चाहते हैं कि आप जिस मंजिल को इस चैनल पर आकर चुने हैं वो मंजिल आपको ज़रूर मिले। तो आप सभी से मैं एक आग्रह करूँगा कि जब भी हमारे वीडियो लेक्चर्स या फिर प्रैक्टिस सेट्स को आप देखिए तो आप अपने मन में चार पांच बिंदुओं को जरूर ध्यान में रखिए, जिसमें जो पहला बिंदु है कि स्वमूल्यांकन के दृष्टिकोण से देखिए। जब भी आप लेक्चर्स को देखिए, मेरा ये मानना है कि आपने पहले कभी जरूर पढ़ाई की होगी या फिर उन तथ्यों को जरूर देखा होगा, लेकिन स्वमूल्यांकन करते हुए आप दोबारा से जो गलतियां करते आ रहे थे उसको सुधारने का प्रयास करें। जो भी चीज़ें यहाँ पर बताई जाती हैं, ऐसा नहीं है कि पहली बार बताई जा रही हैं और आप पहली बार उसको देख रहे हैं, सुन रहे हैं या फिर पढ़ रहे हैं। आप ऑलरेडी पहले भी पढ़े होंगे, लेकिन आप स्वमूल्यांकन के दृष्टिकोण से जरूर देखिए। दूसरी बात है कि आप जब भी लेक्चर्स या फिर प्रैक्टिस सेट को देखिए तो आपके मन में जिज्ञासा जरूर होनी चाहिए, सीखने की ललक जरूर होनी चाहिए। तो आप हमेशा सीखने की कोशिश में रहिए, आपके अंदर जिज्ञासा रहे कि जो हम पाठ्यक्रम पढ़ रहे थे और उस पाठ्यक्रम से या फिर इकाई से किस तरीके के सवाल बन रहे हैं, उनको आप जानने का प्रयास कीजिए। तीसरी बात है कि पाठ्यक्रम से कैसे प्रश्न बन रहे हैं उनको भी समझने का प्रयास कीजिए। अगर मान लीजिए आपका एग्जाम 100 क्वेश्चंस का है तो 100 क्वेश्चंस में अलग-अलग पैटर्न, अलग-अलग प्रकृति स्वभाव के क्वेश्चंस आपको दिखाई पड़ेंगे। उसमें कुछ क्वेश्चन आसान रहेंगे, कुछ क्वेश्चन कठिन रहेंगे, दोनों का मिश्रण रहेगा। तो पाठ्यक्रम से कैसे प्रश्न बन रहे हैं और उनके नेचर को भी आप देखने का प्रयास कीजिए। जो अगला पॉइंट है कि परीक्षाओं में अक्सर देखने में आता है कि आसान और कठिन दोनों प्रश्नों का सम्मिश्रण होता है, यानी कि आपको दोनों को महत्व देना है। आप देखेंगे अक्सर परीक्षाओं में देखेंगे कि 15 से 20% क्वेश्चन कठिन होते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन कठिन नहीं होते। अगर मान लीजिए उदाहरण दूं कि 100 प्रश्न हैं तो उसमें से आप 15 से 20 क्वेश्चन पे ही डाउट करेंगे या फिर कठिन मानेंगे। आप अगर मानकर चल रहे हैं कि 100 में 100 क्वेश्चन कठिन होंगे तो फिर ये बेईमानी कही जा सकती है, क्योंकि पेपर इस तरीके से बनाया ही जाता है कि कुछ सवाल आप उसमें न कर पाएँ, उन्हीं को हम कठिन मानते हैं। तो मानकर चलिए कि 15 से 20 क्वेश्चन कठिन रहेंगे और आसान कितने रहेंगे, 80 से 85% क्वेश्चन आपको आसान मिलेंगे या फिर ट्रिकी मिलेंगे, ठीक है, जो कि कट ऑफ को निर्धारित करेंगे। और आपने देखा भी होगा कि जिनका भी 75 से लेकर 80 के बीच में परसेंटेज होता है, यानी उनके मार्क्स आते हैं, तो वो दौड़ में शामिल होते हैं। और आखिर में मैं यही कहूँगा कि जिन भी सफल व्यक्तियों से आप पूछेंगे कि आपके सफलता का मंत्र क्या रहा है, तो तात्कालिक में उनको समझ में नहीं आएगा कि हम किस वजह से सफल हुए। फिर धीरे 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 वो जो सफलता के मंत्र बताते हैं वो कहीं ना कहीं कृत्रिम होता है। आप मेरी बातों को समझ रहे होंगे कि जब आप सफल होंगे तो आपसे पूछा जाएगा एक झटके में कि आपने कौन सा काम किया जिससे आपको सफलता मिली, तो आप ये बताने में परेशानी या फिर संकट में आ जाएंगे कि आखिरकार हमने क्या किया था। आपने वही किया था जो भी दो चार साल आपने मेहनत किया था, अलग-अलग ट्रिक्स को अपनाया था, अलग-अलग रणनीति को अपनाया हुआ था, वो सभी एक जगह मिलके आपको उस सफलता के द्वार तक पहुंचाए होंगे। और जब आप सफल हो जाते हैं, लोग आपसे पूछने लगते हैं, तो वो जो आपने मेहनत किया था उससे कहीं दूर हटके आप एक कृत्रिम तरीके की बातें बताना शुरू करते हैं और लोगों को मोटिवेट करते हैं अलग-अलग। तो मोटे तौर पर मैं ये कहना चाहता हूँ कि सबके सफलता का जो मंत्र है, मूल मंत्र है, वो अलग-अलग है, अपना है। बस आप दूसरे से थोड़ा बहुत सीख सकते हैं, ले सकते हैं। तो प्रिय विद्यार्थियों, जब भी इस चैनल पे प्रैक्टिस सेट को देखिए, क्लासेज को देखिए, लेक्चर्स को देखिए, तो इन बिंदुओं को जरूर आप ध्यान में रखिए।